चलिए आगे मैक्रोमोलिक्यूल्स के बारे में डिटेल में पढ़ते हैं। मैक्रोमोलिक्यूल्स के बारे में डिटेल में गया ये चैप्टर। तो मैक्रोमोलिक्यूल्स में अपन क्या पढ़ेंगे? वही अपन कार्बोहाइड्रेट भी पढ़ लेंगे, ठीक है, प्रोटीन भी पढ़ लेंगे, लिपिड भी पढ़ लेंगे। I repeat, upon carbohydrate भी पढ़ लेंगे, ठीक है, अपन लिपिड भी पढ़ लेंगे, अपन प्रोटीन भी पढ़ लेंगे। क्यों? क्योंकि ये मैक्रोमोलिक्यूल्स हैं, इनका वेट दस हज़ार डाल्टन से ज़्यादा है। ओके गाइस, और जो माइक्रो मॉलिक्यूल्स होते हैं उनका वेट क्या होता है? अठारह से आठ सौ, that's it. चलो आगे बढ़ते हैं, फटाफट आगे बढ़ते हैं। थोड़ा लिपिड के बारे में दे रखा है कि लिपिड कहने को तो मैक्रोमोलिक्यूल्स है, हाँ जी बोल रखा है, लेकिन ये फिर प्लाज्मा मेम्ब्रेन से आर पार कैसे हो जाता है? ऐसे बोल रहा है कि लिपिड तो आपका मैक्रोमोलिक्यूल है, छलने से छालने पर ये आर पार नहीं हुआ था, तो ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन को, कोशिका झिल्ली को कैसे आर पार कर रहा है? फिर वो बोला कि मेरी बात सुनो, प्लाज्मा मेम्ब्रेन क्या है? प्लाज्मा मेम्ब्रेन हाइड्रोफोबिक है, ठीक है, और लिपिड क्या है? लिपिड भी हाइड्रोफोबिक है। तो क्या करते हैं, ये लिपिड को आने जाने का रास्ता दे देते हैं आराम से, क्योंकि प्लाज्मा मेम्ब्रेन भी हाइड्रोफोबिक है और ये भी हाइड्रोफोबिक है। बोला प्लाज्मा मेम्ब्रेन हाइड्रोफोबिक कैसे? बोला हाँ, बता नहीं रखा क्या, हमने बचपन से पढ़ते आए हैं, जो हमारी कोशिका झिल्ली है वो फॉस्फोलिपिड की तो बनी है, येलो, तो मतलब जिसको इसने बनाया है वो उसको नहीं आने देगा क्या? सोच के देखो भाई, ये झिल्ली फॉस्फोलिपिड की ही बनी है, तो क्या ये लिपिड को अंदर एंट्री नहीं करने देगा कि साहब मैंने तेरे को बनाया और तू मेरे को ही नहीं आने देगा? सेम सेम, तो ये भी हाइड्रोफोबिक है और ये भी हाइड्रोफोबिक है, इस वजह से ये क्रॉस कर लेती है बस। इसका मतलब ये नहीं कि ये छलनी से पास हो गई इसका मतलब तुम इसको माइक्रो में रख दोगे, ना ना, ऐसा करना ही मत। दोनों हाइड्रोफोबिक है, दोनों ही जल से प्यार नहीं करते हैं, that's why ये आर पार हो जाते हैं। और ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन को क्यों भेद पा रही है भाई? हर कोशिका अंग है, हर कोशिका है, हर कोशिका के बाहर क्या है? कोशिका झिल्ली है। हर कोशिका क्या है? बाहर कोशिका झिल्ली है। तो हर कोशिका झिल्ली फास्फोलिपिड की ही बनी है, हर कोशिका झिल्ली फास्फोलिपिड की ही बनी है। तो ये जितने भी लिपिड मॉलिक्यूल है आराम से जाने देगी, जितनी भी लिपिड कंपोजिशन है वो सबको बाहर जाने देगी। बाहर से अंदर आओ, अंदर से बाहर जाओ, कोई रोक टोक नहीं है। आई बात समझिए, इस पैराग्राफ में ये कहना चाह रहा है। नेक्स्ट ये बताया है कि एक सेल में, एक सेल में आपको क्या-क्या मिलेगा और कितना परसेंट मिलेगा। कोशिकाओं का औसत संगठन, मतलब कि एक कोशिका है उसमें आपको ये चीज़ मिलेगी और उनकी परसेंटेज क्या है। सबसे ज़्यादा जल मिलेगा सेवन टू इंटू नाइन्टी परसेंट, फिर प्रोटीन, फिर कार्बोहाइड्रेट, लिपिड, न्यूक्लिक अम्ल मतलब डीएनए बेटा, और ये आयंस, आयंस एक परसेंट ही भाई, अंदर कम ही आयन होते हैं, अंदर कम ही आयन होते हैं कंपेयर then बाहर, बाहर ज़्यादा आयंस होते हैं।
और कभी भी ये मत सोचना जब मैं बोलूँ ना कि अंदर ये कम आयन है और बाहर ज़्यादा आयन, ये ऐसे मत सोचना कि अंदर धनात्मक आवेश है और बाहर ऋणात्मक आवेश है, इसका सेंस अलग है। बाहर ऋणात्मक आवेश इसलिए बोला गया है क्योंकि बाहर ज़्यादा आयन है, ज़्यादा आयन्स हैं, दैट्स वाई क्या बोलते हैं इन्हें कि ये नकारात्मक चार्ज लिए घूमती है ये आवेश। और बीच में ये अंदर कोशिका झिल्ली के अंदर जो भी है ना वो पॉजिटिव चार्ज इसलिए है क्योंकि यहाँ पे कम आयन्स है, आयन्स क्या है, कम है, बस ये सेंस है। ये मत सोचना कि पॉजिटिव वाले कोशिका के अंदर है और नेगेटिव वाले कोशिका के बाहर है, ना ना ना, ऐसा बिल्कुल भी मत सोचना, ऐसा बिल्कुल भी मत सोचना। नेक्स्ट प्रोटीन, प्रोटीन किसका बना है ये चीज़ अपन बाद में बताएंगे आपको, क्योंकि प्रोटीन आगे आया डिटेल में ज़्यादा, यहाँ पे थोड़ा सा ही दे रखा है और आगे डिटेल में पढ़ने वाले हैं अपन। फिर भी मैं बता दूं कि प्रोटीन बनता है किससे, पॉलीपेप्टाइड से। प्रोटीन बनता है किससे, पॉलीपेप्टाइड से, ये लिख रखा है यहाँ पे। तो पूछोगे कि पॉलीपेप्टाइड किससे बनता है, पॉलीपेप्टाइड बनता है बहुत सारे पेप्टाइड से। तो भाई साहब पेप्टाइड्स किससे बनता है, बोले भाई जी पेप्टाइड्स बनता है अमीनो एसिड से। एक बार बताओ ना देखिए कैसे बन रहा है। बहुत अच्छा चलो सुनो, ये एक अमीनो अम्ल है, मैंने ऊपर अमीनो अम्ल की स्ट्रक्चर बता दी है गाइस कि अमीनो अम्ल होता है, एक साइड होते हैं कार्बोक्सिलिक ग्रुप, एक साइड होता है अमीनो ग्रुप, इस तरह से, और यहाँ पे ये कुछ भी हो सकता है, इस तरह से स्ट्रक्चर होती है। अमीनो अम्ल कितने टाइप के थे, यहाँ पे आपके 20 लिख रखे हैं, लेकिन अब डिस्कवरी हो चुकी है 22 हो गए हैं। नेक्स्ट, तो ये जो अमीनो एसिड्स है ना, ये देखो एक अमीनो एसिड, दो अमीनो एसिड, ये तीन, ये चार, ये पाँच, तो ये अमीनो एसिड क्या होंगे, आपस में एक बंध बनाएंगे, बॉन्ड बनाएंगे इस तरह से। इनके जो बॉन्ड है, इन बॉन्ड का नाम है पेप्टाइड बॉन्ड, पेप्टाइड बंध। ये जो बंध बना रहे हैं ना, पेप्टाइड बंध है और कोवेलेंट है ये, ये स्ट्रॉन्ग है बॉन्ड। और ये बहुत सारे बंध बना रहा है, मतलब एक पेप्टाइड, दो, तीन, चार, पाँच, मतलब ये पॉलीपेप्टाइड्स हैं। और पॉलीपेप्टाइड्स चेन मिलके आगे जाके क्या बनाएगी, अगर देखो एक अमीनो एसिड की बात होती है कि भाई दो अमीनो एसिड बीच के एक पेप्टाइड बॉन्ड है, तो हम समझते हैं ये बोल रहा है कि पॉलीपेप्टाइड है, मतलब बहुत सारे पेप्टाइड्स बॉन्ड बन रहे हैं तब जाके एक प्रोटीन बन रहा है। यहाँ पे लिख भी रखा है कि ये अमीनो अम्ल की रेखीय श्रृंखला होती है, देख लो अमीनो अम्ल की रेखीय श्रृंखला ये जो पेप्टाइड बंधों से जुड़ी होती है। लो जी साहब, चित्र 9.2 में दर्शाया गया है। अच्छा भाई चलो चित्र 9.2 भी ये 9.4 9.2 देख लेते हैं भाई। ये ये आ गए हम 9.2 पे, कहाँ है? इधर तो कहीं नहीं है, 9.3 है और ये 9.1 है। लो जी साहब नहीं है, मैंने आपको समझा दिया, समझ में आ गया होगा। अब देखो डायग्राम बता के डायग्राम ही नहीं दे रखा। मैंने बता चुकी हूँ अमीनो एसिड बाईस तरीके के होते हैं, लेकिन ncert में बीस लिखा है तो आप क्वेश्चन में बीस ही करके आओगे। बाईस मैं बता रही हूँ क्योंकि अब खोज हो चुकी है और भी दो की। इनमें तो खाली दो तीन के नाम लिख रखे हैं, एलानिन, सिस्टीन, प्रोलीन, ट्रिप्टोफान और लाइसिन, ये सिंबल्स हैं इनके। अब देखो कुछ प्रोटीन्स बताए गए हैं और उनका कार्य बताया गया। कुछ प्रोटीन्स बताए गए हैं, कुछ उनके कार्य बताए गए हैं। ये जो कोलेजन है ना, कोलेजन, कोलेजन का नाम सुना है क्या? एक एक्स्ट्रा सेलुलर मैट्रिक्स है। कोलेजन का नाम सुना हो तो कोलेजन कहाँ कहाँ पाया जाता है? भाई बालों में, भाई केराटिन, कोलेजन, ये सब क्या है? भाई बाल जिससे बने हैं, नाखून जिससे बनी है, ये क्या है? ये प्रोटीन ही है। ये जंतुओं के जो खुर होते हैं, नेल्स होते हैं, शैल होते हैं, कवच होते हैं, ये किसके बने हैं? प्रोटीन के ही बने होते हैं। ठीक है, ये प्रोटीन के ही बने होते हैं। ये क्या देते हैं? ये जो ईसीएम है ये सेल को क्या देते हैं? ये मैंने बता दिया एक्स्ट्रा सेलुलर मैट्रिक्स है। ये क्या देगा? एक बेस प्रोवाइड करवा देगा सेल को कि भाई हाँ लो जी बेस, भाई कोलेजन यहाँ पे जुड़ जुड़ के एक बेस बना देगा, जिस भी कोशिका को इसके ऊपर डिवाइड करना है, बॉन्ड बनाना है, अटैच होना है, वो हो जाएगी। बेस दे देगा, मतलब सरफेस दे देगा, स्ट्रेंथ देगा, मजबूत बनाएगा, रिजिड बनाएगा, हार्ड मतलब रिजिड मतलब हार्ड। और क्या होगा इसमें? न्यूट्रिएंट्स होंगे। अब समझ में आ गया? ये है तो प्रोटीन ही ना, ये तो है तो प्रोटीन ना। अब ये एक और प्रोटीन है ट्रिप्सिन, ये रोल प्ले करता है एंजाइम के रूप में, बट है तो ये प्रोटीन ही, है तो ये प्रोटीन ही। इंसुलिन एक हार्मोन है, बट कहा जाए तो ये प्रोटीन है, प्रोटीन का बना है, स्ट्रक्चर में प्रोटीन है, पेप्टाइड्स पाई जाती है। प्रतिजीवी, ये संक्रमित कर्ता से लड़ता है, ये भी प्रोटीन के बने होते हैं। ग्राही, ग्राही जानते हो? रिसेप्टर, इंग्लिश में कहूँ तो रिसेप्टर।
चैप्टर ट्वेंटी टू में पढ़ा दिया मैंने। रिसेप्टर क्या होते हैं भाई? कोई भी कोशिका है, किसी भी कोशिका के बाहर हर तरीके के रिसेप्टर मिलेंगे। कोई हार्मोन्स को लेने के लिए बना होगा, कोई किसी ड्रग को लेने के लिए बना होगा, कोई किसी मेडिसिन को लेने के लिए बना होगा, कोई किसी स्टिमुलस को लेने के लिए बना होगा। तो ये जो ये जो है ना, ये जो है, ये देखो इस तरह से कोशिका झिल्ली के बाहर, भाई इनसे आके बाइंड हो जाएगा। अगर कोई हार्मोन है तो यहाँ बाइंड हो जाएगा, कोई विटामिन है तो बाइंड होगा, कोई प्रोटीन आना चाह रहा है तो वो बाइंड होएगा। तो यहाँ से बाइंड होके ये अंदर सिग्नलिंग चालू कर देते हैं। ये क्या है? ग्राही। और ये क्या है? इनके लिगेंड। आई बस समझ, चैप्टर ट्वेंटी टू में मैंने बहुत अच्छे से समझाई ये चीज़। और ये है ग्लूट, ये ग्लूट ट्रांसपोर्टर भी होता है। क्या करता है? ग्लूकोज का परिवहन। जो ग्लूकोज होता है उसको बाहर से अंदर, अंदर से बाहर, समझ रहे हो? ये भी प्रोटीन का ही बना होता है। और ये इम्पोर्टेंट है चार्ट, इसको याद कर लेना। प्रोटीन के उदाहरणों में याद कर लेना इसको, बहुत अच्छी तरीके से याद कर लेना। यहाँ पे प्रोटीन ख़त्म होता है। फिर आ जाओ अब पॉलीसेकेराइड्स पे। सेकेराइड्स, सेकेराइड, सेकेराइड मिलके डाइसेकेराइड, डाइसेकेराइड, डाइसेकेराइड मिलके पॉलीसेकेराइड्स। उदाहरण के लिए सेलुलोज। मुझे तो ये बताओ कि जो पॉलीसेकेराइड है माइक्रो है कि मॉलिक्यूल है कि मैक्रो मॉलिक्यूल है? मैक्रो है। यहाँ तो कोई प्रॉब्लम है क्या? मैक्रो मॉलिक्यूल है तो इसका वेट कितना होगा? कितना भी हो लेकिन दस हज़ार से तो ऊपर ही होगा। क्या ये विलय है? देखो ये लिखना है आपको, क्या ये विलय है? ना, अविलय है। ये इतना लिखना है, चाहे आओ चाहे नहीं आओ, इतना तो लिख के आना है क्योंकि आपने स्टार्टिंग से पढ़ते हुए आए हो ये, ठीक है। पॉलीसेकेराइड्स, बहुत सारे पॉलीसेकेराइड्स मिलके क्या बनाते हैं, जो भी इनको बनाना होता है बहुलक बना लेते हैं, पॉलीमर्स बना लेते हैं। मान लो ये बहुत सारी पॉलीसेकेराइड्स की चेन है, ये मिलके क्या बना ली लो, सेलुलोज। सेलुलोज कहाँ मिलता है ये बताओ मेरे को आप। प्लांट में सुना है नाम? कोशिका भित्ति सुनिए नाम? सेल वॉल सुना है नाम? ये जो सेलुलोज बने हैं, हेमी सेलुलोज बने हैं, पैक्टिन बने हैं, लिग्निन बने हैं, ये किसके बने होते हैं? ये इन्हीं इन्हीं के बने हैं, ये इन्हीं के ही हैं। चाहे ये कोशिका को मजबूती देने के काम आए, देखो ये कोशिका भित्ति में पाए जाते हैं, ये कोशिका भित्ति का निर्माण करते हैं, ये रिजिड बनाते हैं ताकि सेल की स्ट्रक्चर ख़राब ना हो। और अगर बोलो कि फूड में मिलता है क्या? बिल्कुल मिलता है। ये मजबूती देने के काम आ रहे हैं तो ये फूड में भी काम आ रहे हैं। स्टार्च क्या है? एक पॉलीसेकेराइड है।
स्टार्च क्या है हिंदी में बोले तो मंड, मांड। स्टार्च क्या है? एक सेकेराइड ही है जी। ग्लाइकोजन क्या है? देखो ये खाने का ही है। ये भी क्या है भाई? ये भी पॉलीसेकेराइड ही है। अब नेक्स्ट इंसुलिन बताऊं, फ्रक्टोज बताऊं, ये सब क्या है? ये सब पॉलीसेकेराइड्स हैं और ये सब के सब मैक्रोमोलिक्यूल्स हैं, सबके सब माइक्रोमोलिक्यूल्स हैं। थोड़ा बहुत मैं पढ़ देती हूँ आपको और अच्छे समझ में आ जाएगा। देखो अम्ल अविलय, क्लियर ये टर्म, ठीक है। नेक्स्ट, ये पॉलीसेकेराइड श्रृंखलाएं मतलब ये पॉलीसेकेराइड शर्करा की लंबी श्रृंखलाएं होती है, शुगर ग्रुप होते हैं, एक है तो मोनो, दो सेकेराइड, समझ रहे हो ना, एक चेन मतलब मोनोसेकेराइड, दूसरी चेन है तो डाइसेकेराइड, ठीक है, समझ रहे हो। ये श्रृंखला सूत्र की तरह कपास के रेशे में, चलो एक सेकेराइड से मिलकर बने होते हैं। उदाहरण सेलुलोज एक बहुलक पॉलीसेकेराइड है जो एक प्रकार के मोनोसेकेराइड जैसे ग्लूकोज का बना होता है। मतलब ग्लूकोज के मॉलिक्यूल मिल मिल के मिल मिल के क्या बनाएंगे? सेम सेम, देखो same same glucose glucose cellulose बना देंगे। नेक्स्ट, सेलुलोज एक समबहुलक है, मतलब एक ही तरीके का, एक ही तरीके का मॉलिक्यूल बना रहा है, एक ही तरीके का मॉलिक्यूल बना रहा है। इसका एक परिवर्तित रूप स्टार्च है, सेलुलोज से भिन्न है, लेकिन ये पादप ऊतकों में ऊर्जा भंडार के रूप में मिलता है। देख लिया, कोशिका भित्ति मैंने पहला एग्जाम्पल बता दिया और ये बोल रहा है कि भंडारण के रूप में मिलेगा। नेक्स्ट, प्राणियों में एक अन्य परिवर्तित रूप होता है जिसे ग्लाइकोजन कहते हैं, बिल्कुल कहते हैं। इंसुलिन फ्रक्टोज का बहुलक है, येलो साहब, सबके बहुलकों के नाम दे रखे हैं, आपको याद करने हैं, ये खत्म बात इधर ही। मंड में द्वितीय कुंडलीदार संरचना होती है, ये हेलिकल स्ट्रक्चर है, ये देखो, अरे वाह, ग्लाइकोजन देख लो बेटा, ये स्ट्रक्चर ग्लाइकोजन की, ये स्ट्रक्चर ग्लाइकोजन की, ये देखो एक शुगर ग्रुप, दो शुगर ग्रुप, तीन, चार, और ये जो निकाल रखा है ना ये ब्रांचेज हैं। देखो एक तरह से तो क्या है, ये देखो ऐसे लाइन है, श्रृंखला है, इसको अगर जूम करके देखो, इसको अगर जूम करके देख रहे हो, इस श्रृंखला को जूम करके देखो तो इस तरह से श्रृंखला मिलेगी शुगर्स की। अभी तो बताया मैंने बेटा, ये ये पॉलीसेकेराइड श्रृंखला की लंबी चेन है। अब देखो चेन ही है, और जब मुझे ब्रांच निकालनी है तो यहाँ से देखो मैंने ब्रांच निकालनी चालू कर दी है। देखो एक बात याद रखना, लेबलिंग करो एक बार, एक दो तीन, और इसकी लेबलिंग करो, इसकी लेबलिंग करो, यहाँ पे चौथा आएगा, एक दो तीन चार, पहले और चौथे में बंद बन रहा है यहाँ पे, फर्स्ट एंड फोर्थ, और यहाँ पे बनेगा पहले में और छठे में बॉन्डिंग। ये याद रखना, ब्रांचिंग करनी हो ना, ब्रांचिंग करनी हो तो पहला कार्बन और दूसरी चेन का छठा कार्बन बंद बनाएगा। और अगर अगर आपको ये लाइन श्रृंखला पूरी करनी है तो पहला और चौथा कार्बन बंद बनाएगा। नेक्स्ट, पादप कोशिका भित्ति सेलुलोज की बनी होती है, बिल्कुल हमें पता है। देखो अब भी क्लियर की है मैंने ये बात, इन्होंने थोड़े लास्ट में दे दी, मैंने पहले बता दी आपको ये चीज़। कागज पौधों की लुगदी से बना होता है, ओके जी। रुई के धागे सेलुलोज के बने होते हैं। देखो ये एग्जाम्पल्स हैं, आपको याद करने हैं, कुछ भी नहीं छोड़ना, सारे के सारे एग्जाम्पल्स हैं, सारे के सारे एग्जाम्पल्स हैं, आपको कुछ भी नहीं छोड़ना है। प्रकृति में बहुत सारे जटिल पॉलीसेकेराइड्स मिलते हैं, जटिल भी है देखो, ये अमीनो शर्करा व रासायनिक रूप से परिवर्तित शर्करा, जैसे देखो ग्लूकोसामीन, ये और मॉडिफाइड है, एन एसिटाइल ग्लूकोजामीन, ये एक ही है, ये चीज़, ये एक ही चीज़ है। नेक्स्ट, ऐसे बोला है कि जो आर्थ्रोपोडा होते हैं ना, आर्थ्रोपोडा, इसका जो बाहर जो कवर होता है ना कंकाल, ये भी काइटिन, ये भी एक तरह का सेकेराइड, इससे बना है। आई बात समझ में? अब नेक्स्ट मैक्रोमोलिक्यूल्स की बात आ रही है। नेक्स्ट मैक्रोमोलिक्यूल्स न्यूक्लिक अम्ल या यू कह लो डीएनए। अब जो मैं बता रही हूँ सुना ढंग से। डीएनए तीन चीज़ का बना है। डीएनए कितनी चीज़ का बना है? तीन चीज़ का। शुगर, ओके जी, sugar, phosphate group, phosphate group और नाइट्रोजन बेस। शुगर कौन सी होती है? राइबोज शुगर होती है। लेकिन डीएनए में कौन सी होती है? डीऑक्सीराइबोज। अब फ़र्क क्या है डीऑक्सीराइबोज और राइबोज में? जो शुगर का ग्रुप है बेटा, उसमें राइबोज में तो क्या है, यहाँ पे भी OH ग्रुप होता है, यहाँ पे भी OH ग्रुप होता है, लेकिन डीऑक्सी फॉर्म में क्या होता है, एक O निकल जाता है, तो एक ऑक्सीजन की कमी डीऑक्सी, इस तरह से ये एक है और एक रिमूव हो गया है, तो ये वाली फॉर्म पाई जाती है इसमें। फास्फेट ग्रुप होता है ये लो साहब, और नाइट्रोजन बेस कितने होते हैं? Adenine, guanine, cytosine, thymine. AG तो होते हैं प्यूरिन, ये सब लिखा हुआ बेटा एनसीईआरटी में भी। और ये होता है पिरिमिडीन। ये डबल रिंग स्ट्रक्चर है और ये सिंगल रिंग स्ट्रक्चर है। ये जो ए है वो टी से दो बंद के थ्रू जुड़ता है और सी जी से ट्रिपल बॉन्ड से जुड़ता है। ये जो बॉन्ड है, इन बॉन्ड का नाम क्या है? जैसे हमने पेप्टाइड बॉन्ड पढ़ लिया कि दो अमीनो एसिड के बीच का बॉन्ड है, ये जो डबल बॉन्ड ये बन रहे हैं ना, ये हाइड्रोजन बॉन्ड है।
आप ट्वेल्थ में आओगे तब और एडवांस मिलेगा आपको ये। ठीक है गाइस, अब ये डीएनए में मैंने बना दिया, शुगर है, फॉस्फेट ग्रुप है, नाइट्रोजन बेस है, इसको आप न्यूक्लियोटाइड भी बोल सकते हो, न्यूक्लियोटाइड भी बोल सकते हो, ठीक है। और अगर मैं बोलूँ कि न्यूक्लियोसाइड, न्यूक्लियोसाइड अगर बोलूँ तो, तो कुछ ही नहीं, बस शुगर रह गया और नाइट्रोजन बेस रह गया। फॉस्फेट का क्या हुआ, फॉस्फेट रिमूव, फॉस्फेट रिमूव। तो ये हो गया जी आपका न्यूक्लिक अम्ल के बारे में, ये मैंने सारा बता दिया है आपको। एडेनिन, ग्वानिन, साइटोसिन, थाइमिन, ये होता है डीएनए में। अगर मैं आरएनए की बात करूँ तो आरएनए भी यही होता है। कौन सी पहली होती है राइबोज शुगर, राइबोज शुगर या शर्करा, दूसरा होता है फॉस्फेट ग्रुप, और तीसरा होता है, तीसरा क्या बताया मैंने, नाइट्रोजन बेस। बस इसमें फ़र्क इतना सा है, सिर्फ और सिर्फ इतना ही फ़र्क है कि आरएनए में यूरेसिल पाया जाता है। देखो यहाँ पे मैंने क्लियर कर दी ये चीज़ें, सब प्यूरिन कौन से हैं, पायरिमिडिन कौन से, सब मैंने क्लियर कर दिया है। ठीक है गाइस, नेक्स्ट प्रोटीन की रचना, अब अच्छे से पढ़ो। इसमें मैं प्रोटीन की प्राथमिक संरचना भी बताऊंगी, द्वितीयक भी बताऊंगी, तृतीयक भी बताऊंगी और चतुर्थ भी बताऊंगी। अब ध्यान से सुनना, फिर चैप्टर एंडिंग पे आ रहा है, ध्यान से सुनना। ये जो लिखी हुई है ना ये सब चीज़ें, ये प्राथमिक के बारे में, यहाँ पे द्वितीयक के बारे में, ये सब चीज़ें मैं आपको ten by ten step by step समझाने वाली हूँ। देखो प्राथमिक संरचना क्या होती है, देखो तो ध्यान से। ये एक अमीनो एसिड है, क्या ये दिख रहा है, मैं जूम करूँ और क्या ये दिख रहा है, ये एक अमीनो एसिड है, ये दूसरा अमीनो एसिड है, ये तीसरा, ये चौथा, ये पांचवा, ये छठा, ये सात, आठ, नौ, दस और ये ग्यारह। क्या ये सबको दिख रही है? क्या ये पॉलीपेप्टाइड की श्रृंखला है? हाँ जी साहब, ये पॉलीपेप्टाइड की श्रृंखला है। इसमें कोई दिक्कत? इसमें ये एक बंद के थ्रू जुड़ी हुई है। ये बंद देखो, मैं दूसरे पेन से कर देती हूँ, ये देखो, ये देखो, जुड़ी है कि नहीं जुड़ी? एक बंद के थ्रू जुड़ी है आपस में। यही बंद तो है पेप्टाइड बॉन्ड, पेप्टाइड बॉन्ड। ये जब सिंगल संरचना ही होती है ना, सिर्फ नॉर्मली सिंगल संरचना, ये प्राथमिक संरचना है, ये सिंपल फॉर्म, सिंपल, बस एक के बाद एक के बाद अमीनो एसिड जुड़ते जा रहे हैं और श्रृंखला का निर्माण हो रहा है। कोई दिक्कत नहीं है भाई साहब, कोई दिक्कत नहीं है, लंबी श्रृंखला चल रही है। ये है क्या है प्राथमिक संरचना। क्या इसकी डेफिनेशन पढ़ लें अब, क्या इसकी डेफिनेशन पढ़ लें। इसमें बताया गया है, अच्छा इसमें तो डेफिनेशन भी ढंग से नहीं है, इसमें तो डेफिनेशन ही ढंग से नहीं है, आप यहीं पढ़िए, यहीं से आएगा आपको कि एक अमीनो एसिड दूसरे अमीनो एसिड से पेप्टाइड बॉन्ड बनाता है। पहली लाइन ये, इस तरह के बंध से एक पॉलीपेप्टाइड से एक पेप्टाइड से बहुत सारे पेप्टाइड बंध बनते हैं जिनसे मिलकर पॉलीपेप्टाइड की श्रृंखला बनती है। इस श्रृंखला को प्राथमिक संरचना कहते हैं। ये क्लियर हो गई। अब आती है द्वितीयक संरचना। द्वितीय संरचना को दो पार्ट में डिवाइड किया है, एक तो अल्फा और एक बीटा, दोनों ही सेम है, हाँ बस स्ट्रक्चर अलग हो जाएगी। अब ये जो फॉर्म है ना, ये पॉलीपेप्टाइड वाली फॉर्म अभी तो लीनियर है, ये ऐसे थी। अब जैसी अल्फा हेलिक्स की बात जाती है तो ये क्या होगी, ये वाला इससे बंद बना लेगा, समझ रहे हो, ये वाला इससे बंद बना लेगा, ये वाला इससे बंद बना लेगा अमीनो एसिड, मतलब ये तो चल ही रहा है साथ के साथ एक और बॉन्डिंग करने लग जाएगा, हाइड्रोजन बॉन्डिंग करने लग जाएगा। तो ये क्या होती है, अब संरचना क्या ट्विस्ट हो जाएगी, ये संरचना ऐसे ट्विस्ट हो जाएगी। ये देखो, ये देखो, मतलब इस वाले ने इसके साथ बंद बना लिया, इस वाले ने इसके साथ बंद बना लिया, इस वाले ने इसके साथ बंद बना लिया, ये देखो, समझ रहे हो, तो ट्विस्ट हो गई। यही है अल्फा हेलिक्स। और ये जो बंद है ना, ये जो बॉन्ड है वो हाइड्रोजन बॉन्ड है। अब एक बार अच्छे से और समझा दूँ क्या, एक बार अच्छे से और समझा दूँ, बस एक बार, बस एक मौका दो और अच्छे से समझा देती हूँ उसको। एक अमीनो एसिड की लंबी श्रृंखला है, मैं नंबर दे दूँ, one two three four five six seven eight nine ten. अब क्या किया इसने, इसके साथ हाइड्रोजन बॉन्डिंग कर ली, इसने अगले के साथ हाइड्रोजन बॉन्डिंग कर ली, इसने उससे अगले के साथ हाइड्रोजन बॉन्डिंग कर ली। तो इस वजह से क्या हुआ, जो ये सिंगल स्ट्रक्चर थी ना, ये चेन थी, अब ये हेलिकल फॉर्म में चेंज हो गई। अब ये क्या हुई, ये हेलिक्स में बन गई। मतलब वो एक ने, पहले वाले ने चौथे वाले के साथ बना लिया, चौथे वाले ने, ठीक है, आठ सातवें वाले के साथ बना लिया, सातवें वाले ने दसवें वाले के साथ बना लिया, समझ रहे हो। इस तरह ये किसी और से बनाएगा, मतलब दूसरा मान लो पांचवें से बना लेगा, पांचवा मान लो आठवें से बना लेगा, ठीक है, आठवां मान लो ग्यारहवें बारहवें से बना लेगा, तीसरा मान लो कि सिक्स से बना लेगा, सिक्स वाला बना लेगा नाइन्थ से, नाइन्थ वाला बना लेगा इससे आगे से। तो इस तरह से देखो ये बन बॉन्ड बनने लग जाएंगे, ये बंद बनने लग जाएंगे। इन बंदों को बोलते हैं हाइड्रोजन बॉन्ड। और ये जो श्रृंखला बनाई है ना इन्होंने, ये बोलते हैं अल्फा हेलिक्स।
अच्छा, बीटा प्लेटेड शीट क्या होती है? ये तो हेलिक्स की फॉर्म है और ये शीट बनाएंगे इस तरह से, दैट्स इट। बन तो ये भी बनाएंगे, बन तो ये भी बनाएंगे, बट ये शीट फॉर्म में रहेंगे, ये हेलिक्स में नहीं रहेंगे। हेलिक्स में क्या है, थोड़ी दूरी आ जाती है, लेकिन शीट में क्या है, दूरी नहीं आती है, पास पास में रहेंगे। नेक्स्ट द्वितीय श्रृंखला। अब ये बोल रहे हैं कि ये अभी तो हाइड्रोजन भी बना रहे थे, अब ये डाइसल्फाइड बॉन्ड भी बना लेंगे। अभी तक तो ये यहाँ पे तक तो क्या है, हाइड्रोजन बॉन्ड था, देखो यहाँ पे तो पेप्टाइड बॉन्ड था, यहाँ पे हाइड्रोजन बॉन्ड था, यहाँ पे तो हाइड्रोजन पेप्टाइड बॉन्ड भी है, पेप्टाइड बॉन्ड भी है, हाइड्रोजन बॉन्ड भी है और डाइसल्फाइड बॉन्ड भी बना लेगा ये लो साहब। तो तीन तीन बॉन्ड बनाने के बाद ये एकदम पूरी ये मल्टीपल स्ट्रक्चर ऐसे हो जाएगी पूरी। अब अगर चतुष्क संरचना देखी जाए तो ये देखो, अभी जैसे ये ट्विस्ट हुई ना एक संरचना, एक और संरचना इसी की ट्विस्ट हो जाएगी, ये लो, ये इससे एक हो गई और दूसरी वाली इससे हो गई, एक इससे हो गई और दूसरी इससे वाली हो गई। तो ये कौन सी चतुष्क, इसमें पेप्टाइड बॉन्ड भी है, हाइड्रोजन बॉन्ड भी है, सल्फाइड सल्फाइड बॉन्ड भी है और हाइड्रोफोबिक बॉन्ड भी है, हाइड्रोफोबिक बॉन्ड। ये लो साहब, आपकी प्रोटीन की संरचनाएं पूरी हुई। इसमें देखो ढंग से क्लियर नहीं कर रखा है, मैंने आपको मच बेटरली विथ बॉन्ड के साथ बता दिया, इनमें बॉन्ड का डिस्कशन भी नहीं किया है इन लोगों ने, तो बॉन्ड का डिस्कशन भी नहीं किया एक परसेंट भी, कहीं भी नहीं बता रखा है बॉन्ड्स, सिर्फ पेप्टाइड बॉन्ड, पेप्टाइड बॉन्ड की भाई एक से अधिक पॉलीपेप्टाइड बॉन्ड है, एक से अधिक है, नहीं पेप्टाइड बॉन्ड्स तो है ही, हाइड्रोजन बॉन्ड भी बना लेंगे ये लोग। मतलब कहाँ बेचारी सिंपल सी थी, एक पेप्टाइड बॉन्ड से खुश हो रही थी, कहाँ इन्होंने बस क्या सूझी कि उन्होंने हाइड्रोजन बॉन्ड बनाना भी शुरू कर दिया, लेकिन इनको क्या सूझी कि हाइड्रोजन बॉन्ड भी बना रहे और सल्फाइड बॉन्ड बनाना शुरू कर दिया। फिर तो चतुष्क में तो ये हो गया कि खुद तो संरचना बनी रही है, खुद तो कोइल्ड हो ही गए ये लोग, खुद तो कोइल्ड हो ही गए, खुद ने संरचना बना ही ली और दूसरी संरचना से भी चिपक जाते हैं ये लोग इस तरह से। तो ये क्या चतुष्क हो गई, दो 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 पॉली पॉलीपेप्टाइड का सीक्वेंस, एक ये वाला और एक ये वाला, दोनों मिल जाएंगे हाइड्रोफोबिक, ये हाइड्रोफोबिक के थ्रू जुड़ जाएंगे। ऐसे तो जोड़ नहीं सकते ना, सारे बॉन्ड तो बना के देख लिए, अब हाइड्रोफोबिक ये सब गुच्छों के गुच्छों को पास में ले आएगा एकदम। तो ये हो गया आपका प्रोटीन।
देखो यहाँ पे है ना एक लाइन दी हुई है अल्फा और बीटा। इससे आप क्या समझ रहे हो कि चतुष्क बता रखा है, तो उन्होंने बोला है कि जो मानव की जो हीमोग्लोबिन होती है ना उस पर दो यूनिट होती है, अल्फा यूनिट होती है, बीटा यूनिट होती है। अपन ने ये एल हीमोग्लोबिन को तोड़ के पता किया है कि ये अल्फा और बीटा दोनों का बना है। एक्चुअल में ये ऐसा देता था पहले, ये ऐसा देता था कि ये भाई ये एक ही है, ये प्रोटीन एक ही है, बट तोड़ा ना तो देखा अल्फा यूनिट अलग है, बीटा यूनिट अलग है। मतलब सोचो जब हाइड्रोजन बेग टूटा ना तब जाके पता चला कि ये अल्फा अलग है और बीटा अलग है। इससे पता था कि यार ये एक ही प्रोटीन है। अब समझ में आई मेरी बात बच्चों? ये एग्जाम्पल है इसके, ये एग्जाम्पल है इसके, किसके? चतुष्क के, मानव का हीमोग्लोबिन। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। एक बहुलक में एककों को जोड़ने वाले बंधों की प्रकृति, ये मैं पहले ही समझा दिया आपको, लेकिन फिर से समझ लो। पेप्टाइड बंध पढ़ चुके हो आप, बहुत अच्छे से पढ़ चुके हो। और पॉलीसेकेराइड्स के अंदर बीच में कौन से बंध बनते हैं? ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड, वो जो मैंने बताए थे ना वन एंड फोर के बीच में होगा ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड, वन एंड सिक्स वाला जो ब्रांचिंग करनी हो तो भी ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड, यहाँ तक कि डीएनए में भी ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड मिलता है जब इसको फॉस्फेट से जुड़ना होता है। भाई शुगर को जब फास्फेट से जुड़ना होएगा ना तभी यहाँ पे जो बॉन्ड बनाएंगे ना वो भी ग्लाइकोसिडिक ही बॉन्ड होएगा। ये देखो एक बार डीएनए की स्ट्रक्चर देखो, मैंने देखो पहले ही क्लियर कर दी, अब लास्ट में आ रहा है यहाँ पे डीएनए कैसे बॉन्ड बना रहा है, डीएनए कैसे बॉन्ड बना रहा है। यहाँ पे थाइमिन है, यहाँ पे एडेनिन है। ये जो डबल बॉन्ड बन रहे हैं ना, ये किसके बन रहे हैं? हाइड्रोजन बॉन्ड के बन रहे हैं। ये जो ट्रिपल बॉन्ड बन रहे हैं ना, ये किसके बॉन्ड बन रहे हैं? हाइड्रोजन के बॉन्ड बन रहे हैं। तो देखो कौन से कितने बॉन्ड पढ़ लिए, पेप्टाइड बॉन्ड पढ़ लिया, ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड पढ़ लिया, हाइड्रोजन बॉन्ड पढ़ लिया। अगर सल्फर सल्फर के बीच में होएगा तो डाइसल्फाइड बॉन्ड कहलाएगा। क्या कहते हो? सल्फर सल्फर के बीच में होगा तो डाइसल्फाइड बॉन्ड कहलाएगा। हाइड्रोफोबिक बॉन्ड बेटा वो अलग चीज़ है, हाइड्रोफोबिक बॉन्ड अलग है, ये लिस्टेड ही अलग है, ये नॉन पोलर वालों पे काम करता है। एक सिंपल सा एग्जांपल दूँ, एक सिंपल सा एग्जांपल दूँ, आपको समझ में आ जाएगा हाइड्रोफोबिक बॉन्ड किस में काम करता है। देखो बेटा, आपने एक बर्तन लिया, इसमें आपने जल भर दिया, इसमें आपने क्या भर दिया? जल, एच टू ओ, और इसमें कुछ ड्रॉप्स डाल दी व्हाट उसकी ऑयल की, कुछ ड्रॉपलेट्स डाल दी ऑयल की, ये ऑयल है। क्या लगता है तुमको ये जल में घुलेगा? ना। क्यों? क्योंकि ऑयल जो है वो नॉन पोलर है, इस पर कोई चार्ज नहीं है बेटा, और जो जल है वो पोलर है, इस पर चार्ज आ जाता है।
ये एक दूसरे में कभी मिक्स नहीं होगा। मिक्स करके देख लो, चलो ये बर्तन है, इसको पैक करो और ज़ोर से मिक्स करो, तो देखो यहाँ पे बहुत सारे पानी बिखर जाएगा और ड्रॉपलेट्स भी बिखर जाएगी। फिर बाद में सेटल डाउन होने दो इसको, थोड़ी देर सेटल डाउन होने दो। कुछ देर बाद क्या देखोगे, वो जो ड्रॉपलेट्स थी ना, जो अलग अलग बिखरी हुई, वो पानी की सतह के ऊपर आ जाएगी। आएगी, देखना, करके देखना, पानी की सतह के ऊपर आ जाएगी और आपस में धीरे धीरे क्या है, पास में आने लग जाएगी, आपस में ना पास पास आने लग जाएगी। कौन? नॉन पोलर और नॉन पोलर, एक ड्रॉपलेट ये थी और एक नॉन पोलर ऑयल की ड्रॉपलेट यहाँ थी, ये धीरे धीरे क्या है, पास में आ जाएगी। तो ये जो non polar non polar interaction हो रहा है ना, ये है हाइड्रोफोबिक। मतलब ये पानी से बॉन्ड बनाते ही नहीं है, एक दूसरे से बनाएंगे। और कुछ देर बाद देखोगे ना आप, तो वापस से वापस ये सारी की सारी तेल की बूंदें एक दूसरे में मिक्स होने लगेगी। और, और थोड़ी देर और वेट करोगे, थोड़ी देर और वेट करोगे तो ये लो साहब, ये इस तरह से मिलेगी वापस से। तो क्या अब ये बात समझ में आ गई? मेरे को लगता है ये बात समझ में आ गई। अब यहाँ पे मैंने आपका हाइड्रोफोबिक बॉन्ड भी कंप्लीट करवा दिया है। हाइड्रोफोबिक बॉन्ड जो बनता है किसमें, नॉन पोलर में एंड नॉन पोलर के बीच में। नॉन पोलर नॉन पोलर मतलब क्या हुआ, जिस पे चार्ज नहीं है, कोई अट्रैक्शन नहीं है, नो अट्रैक्शन। जिनके बीच में अट्रैक्शन नहीं होता ना भाई, ये भी नॉन पोलर, ये भी नॉन पोलर, ये अट्रैक्ट हो गए। एक होता है कि भाई तू पॉजिटिव है मैं नेगेटिव हूँ, तो ये अट्रैक्ट होंगे, तो बॉन्ड बनेगा। इस बॉन्ड को बोलते हैं आयोनिक बॉन्ड। ये सब है आयोनिक बॉन्ड। एक मैंने पेप्टाइड बॉन्ड बताया, वो अमीनो अम्ल के बीच में था। एक अमीनो अम्ल ये, एक अमीनो अम्ल ये, इसके बीच में क्या था, पेप्टाइड बॉन्ड था। एक अमीनो अम्ल, दो अमीनो अम्ल, तीन अमीनो अम्ल, चार, इनके बीच में अगर ये यहाँ से यहाँ बॉन्ड बना रहा है तो ये हाइड्रोजन बॉन्ड था। मैंने ये सिखा दिया आपको भाई। ये अमीनो एसिड की सीक्वेंस है, मान लो सल्फाइड बॉन्ड के थ्रू जुड़ रही है तो ये डाइसल्फाइड बॉन्ड हो गया। ये लो साहब, यहाँ पे आपका आधा चैप्टर खत्म हो गया। नेक्स्ट चैप्टर में हम एंजाइम से शुरू करेंगे, आपके एंजाइम से शुरू करेंगे, हम डिटेल में पढ़ेंगे एंजाइम। तो जी ये यहाँ तक क्लियर हो गया है, मैंने सारे बॉन्ड समझा दिए। ये इसी में ही आएंगे। बंध बनाने की जो प्रकृति है ना, तो बंध बनाने की प्रकृति में आप हाइड्रोफोबिक समझा के आओगे एग्जामिनर को, फिर दूसरा आप हाइड्रोजन बंध समझा के आओगे। हाइड्रोफोबिक किसे बता के आओगे, तो ऑयल में और जल में बता के आना उधर जाके।
हाइड्रोजन बॉन्ड किसे बता क्या हो गया? हाइड्रोजन बॉन्ड बता क्या हो गया? डीएनए में। डीएनए में भी किसमें? वो जो एडिनिन डबल बॉन्ड से थाइमिन से जुड़ता है और साइटोसिन, ये पूरा पढ़ के जाओगे, इसे जुड़ता है, ये हाइड्रोजन बॉन्ड ही है। तीसरा बताओगे पेप्टाइड बॉन्ड के बारे में। अब पूछेंगे पेप्टाइड बॉन्ड का एग्जांपल क्या है, तो उसमें देख क्या होगे कि तुम अमीनो अम्ल, एक अमीनो अम्ल दूसरे अमीनो अम्ल से जिस बॉन्ड के थ्रू जुड़ा होता है वो पेप्टाइड है। ऑलराइट गाइड, और सल्फाइड बॉन्ड ये पूछे तो, तो बता देना कि ये प्रोटीन की तृतीयक संरचना बनाता है। ठीक है, ये देखो ये वाली संरचना, ये वाली पेप्टाइड भी है, हाइड्रोजन भी है और डाइसल्फाइड भी है, मतलब सल्फाइड सल्फाइड इंट्रैक्शन कर लेते हैं। ये प्रोटीन की चेन है और ये बॉन्ड बना लेंगे। सिंपल बेटा, वेरी सिंपल। तो अब नेक्स्ट लेक्चर में हम एंजाइम के साथ मिलेंगे। आज के लिए thank you and thank you for listening me, thank you so much guys.